चलिए, the following information has been extracted from the balance sheet में गिवन है, इक्विटी आपको गिवन है, डिबेंचर गिवन है और यहाँ टर्म लोन गिवन है के एल। कहता है determine the weighted average cost of capital of the company. जब क्वेश्चन में कुछ ना बोले कि मार्केट वैल्यू से निकालो या बुक वैल्यू से निकालो, तो आप बुक वैल्यू कॉस्ट प्राइस से निकाल के बताइएगा हमेशा। आगे कहता है it has the paying dividend at constant twenty percent per annum. हम हर साल बीस परसेंट का डिविडेंड देते हैं, तो भैया बीस परसेंट किसका, जितने का डिविडेंड हमारा शेयर्स का वैल्यू है उसके ऊपर बीस परसेंट पेमेंट कर रहे होंगे। Shares and debenture are trade, trade का मतलब है कितने पे, एट पार। एट पार मतलब भैया जितने का शेयर था, दस रुपए का शेयर है तो दस ही का बिक रहा है, डिबेंचर सौ का है तो सौ का बिक रहा है। What difference it will be make the current price hundred और शेयर का कितना हो जाए, एक सौ साठ हो जाए। कहता है what is the difference will it make if the current price of share hundred और एक सौ साठ। अब सवाल में कहीं ना कहीं खुद ही बोल रहा है कि शेयर्स का प्राइस सौ रुपए मान लो, क्या आपका उत्तर बदल जाएगा अगर ये सौ रुपए का प्राइस से कितना हो जाए, एक सौ साठ रुपए? बिल्कुल बदलेगा सर, वहां पे के ही चेंज हो जाएगा, के ही चेंज होगा तो पूरी कैलकुलेशन चेंज हो जाएगी। तो एक बार तो हम नॉर्मली कर लेते हैं और एक बार चेंज करके ये होमवर्क में डाल दूंगा मैं, ठीक है। तो चलिए नॉर्मल अगर करें तो बड़ा बेसिक सा पॉइंट है। अच्छा, बुक में ना आंसर कई बार ना वो थोड़े अपने अलग अलग तरीके से करते हैं, तो आप जैसे मैं समझा रहा हूँ वैसे करते जाइए, आंसर आपका पूरा टैली होगा एंड टू एंड। सर यहाँ पे इक्विटी शेयर कैपिटल हम फेस वैल्यू ले रहे हैं, वहां चार सौ लाख है, मैं सिंपल चार सौ ही लिख रहा हूं, मैं भी लाख में डिजिट लेके चल रहा हूं। इसके बाद ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर, सर ये भी चार सौ लाख। इसके बाद अठारह परसेंट टर्म लोन, सर ये है बारह सौ। अब हमें सबसे पहले निकालना है के ई। अब हमें D one divided by अब सर डिविडेंड कैसे आएगा, डी वन कैसे आएगा? क्वेश्चन में बोलता है बीस परसेंट हर साल देते हैं, तो बीस परसेंट जब हर साल देंगे हम, तो आप समझिए आपका फेस वैल्यू शेयर्स का क्या है, सौ, इसके ऊपर ही बीस परसेंट देंगे ना आप। सॉरी, पहले डिविडेंड देख लीजिए एक बार आप, एक बार आप डिविडेंड देख लीजिए कैसे आया। हमेशा डिविडेंड जैसे कि आपने बोला बीस परसेंट देंगे, तो डिविडेंड पता है किस पे कैलकुलेट होता है, फेस वैल्यू पे ऑलवेज, अगर in the terms of percentage दे रखा हो तो। आप देखिए डिविडेंड कैसे आया, समझ में आया आपको डिविडेंड? ठीक है। अब इसने बोला कि हर साल यही रहेगा, तो डी वन भी यही रहेगा बीस, क्योंकि क्या कहता है हर साल एक्सपेक्टेड बीस परसेंट देंगे, फेस वैल्यू हर साल सौ रुपए रहेगा, हर साल बीस, तो अभी मैं बात करूं तो बीस ही रहेगा, अगले साल भी बात करूं तो कितना रहने वाला है, बीस। अब यहां पे क्वेश्चन में जी भी कितना होगा, जी कांस्टेंट रहेगा आपका, जी में कोई इंक्रीमेंट ही नहीं है। अगर सौ रुपए का एक सौ बीस हो जाएगा तो बीस परसेंट ही जी का इंक्रीमेंट है। तो ऐसे सिचुएशन में देखा जाए ना, तो अल्टीमेटली जब आपको डिविडेंड का रेट, आपका बताओ केई क्या होता है, केई का मतलब होता है आपको शेयर्स पे कितना खर्चा पड़ा, शेयर्स के ऊपर कितना आपका खर्चा पड़ा, ये क्या होता है सर, that is केई। और पीछे जितने भी फॉर्मूला देखेंगे, अगर कांस्टेंट रहा तो इस कंपनी में ग्रोथ है क्या बताओ? अगर बोलता है क्वेश्चन में कि it had paying dividend constant twenty percent, तो ग्रोथ ही नहीं है भाई तुम्हारी कंपनी में, तो तो जी यहाँ पे नहीं होगा। अगर मैं बात करूं यहाँ पे सिंपल निकालने का, तो D one twenty divided by hundred, और जी है नहीं, जी क्या है जीरो, और इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे हंड्रेड से, तो अल्टीमेटली अगेन मुझे जो रिजल्ट मिलेगा ट्वेंटी परसेंट ही मिलेगा। देखो क्वेश्चन में जी नहीं था, अब ये जी नहीं था कैसे हमने पता लगाया, क्योंकि कहता है कांस्टेंट हम ट्वेंटी परसेंट पर एनम देंगे, तो अगर कोई कंपनी इस साल बीस परसेंट डिविडेंड दे रही है, अगले साल भी बीस परसेंट दे रही है, तो आपसे अगर पूछा जाए कि आप बताइए कि ग्रोथ कितना हुआ कंपनी में, तो सिंपल सा जवाब है सर कंपनी में तो ग्रोथ ही नहीं हुआ, हर साल तो वही डिविडेंड दे रही है। अगर मैं बोलूँ इस साल पांच लाख का सेल है और अगले साल भी मेरा सेल पांच लाख का है, तो बताओ कितना ग्रोथ हुआ, कुछ नहीं। तो यहाँ पे जी जी आपका जीरो मान लिया मैं, ठीक है। तो के ई निकाल लिया हमने कितने परसेंट, बीस परसेंट। अब क्या चाहिए हमें, के डी।
K D क्या होता है? Interest one minus T divided by N P. Sir interest क्या होगा? बारह है, सौ रुपए का मान लो तो बारह, एनपी सौ, वन माइनस में टी जीरो पॉइंट तीस परसेंट है थ्री, अल्टीमेटली कितना आ गया ये एट पॉइंट फोर। ठीक है, अब केएल निकाल लो, केएल क्या आएगा? Interest divided by N P into में वन माइनस टैक्स इंटू में हंड्रेड। अब लोन का ना यूनिट नहीं होता, आप समझो लोन कभी होता है कि आपको आ, दस रुपए वाला लोन दिया फेस वैल्यू वाला, लोन तो टोटल अमाउंट होता है। तो लोन वाले केस में आप टोटल इंटरेस्ट ही लिखो, तो आपका बारह सौ पे अगर अठारह परसेंट इंटरेस्ट निकाले हम तो बारह सौ पे अठारह परसेंट that is दो सौ सोलह का इंटरेस्ट आएगा, और आपको पैसा कितना मिलेगा? बारह सौ मिलेगा। और आपका टैक्स क्या होगा? One minus zero point three, तो दो सौ सोलह, तो ये आ जाएगा पंद्रह पॉइंट वन, दो सौ सोलह ट्वेल्व पॉइंट सिक्स, क्या आ गया ट्वेल्व पॉइंट सिक्स। तो ये पता चल गया हमें, ये भी पता चल गया जीरो पॉइंट, और ये भी पता चल गया जीरो पॉइंट, है कि नहीं? अब फॉर्मूले में पुट कर देते हैं, चार सौ इंटू दो कितने हो जाएंगे? बीस परसेंट आएगा तो अस्सी, ये जीरो है, जीरो पॉइंट एट है, ठीक है, ये तैंतीस पॉइंट छः, ये one fifty one point six, तो ये आ गया दो हज़ार, ये आ गया two sixty four point eight. Sir W A C C, मैं फॉर्मूला नहीं लिख रहा, डायरेक्ट लिख रहा हूं। डिवाइड किससे कर दें? दो हज़ार into hundred, thirteen point two four.
ये आ गया, इसको के ओ भी बोलते हैं, बताया था ओवरऑल cost of capital भी बोलेंगे और के ओ भी बोलेंगे। सेकंड पार्ट में क्या होगा चेंज? सेकंड पार्ट कहता है what is the difference, अगर करंट प्राइस सौ रुपए जो आपने माना है उसको एक सौ साठ मान ले तो क्या चेंज होगा? के ही बदल जाएगा सर, क्योंकि जो मैंने के ई में डिवाइडेड बाय सौ लेके माना है वहां पे क्या रखना पड़ेगा मार्केट प्राइस हमें, जब के ई बदलेगा तो पूरा सिनेरियो चेंज हो जाएगा। तो सेकंड पार्ट होमवर्क में क्या कर पाओगे या मैं करके दिखाऊं बताइए? सेकंड पार्ट होमवर्क में कर पाओगे या मैं करके दिखाऊं? बच्चों का आंसर भी आ गया था thirteen point D one. Sir D one दो कैसे आया? आ, दो नहीं है ये बीस है, क्योंकि शेयर्स का फेस वैल्यू जो था वो था सौ रुपए, अजम्पशन क्वेश्चन में दे रखा है, और ट्वेंटी परसेंट रेट है डिविडेंड का, तो सौ का ट्वेंटी परसेंट that is बीस रुपए। हाँ, जब देखो क्वेश्चन में जब तक ना बोला जाए मार्केट प्राइस से निकाल के बताओ तब तक आपने निकालना नहीं है, बुक वैल्यू पे ही चलेगा तब तक। आज हम पहले बार तो हम बुक वैल्यू पे लेते हैं, देखो पिछले वाले सवाल में स्पेशली मेंशन था कि मार्केट प्राइस से निकालिए, तो हमने निकाला था। एक सौ इक्यावन पॉइंट सिक्स की जगह पे एक सौ इक्यावन पॉइंट दो आएगा, एक सौ इक्यावन पॉइंट सिक्स, ये सही से कर लेना एक बार भाई, दो आएगा, हाँ यहाँ दो आएगा इसकी जगह, अच्छा हाँ दो आएगा, तो ये छह दो आठ, ये तो टोटल सही हो गया। अच्छा मैंने कैलकुलेटर पे ही टोटल आगे ले गया था ना कंटिन्यू, मैंने कैलकुलेटर पे ही कंटिन्यू आगे कर दिया तो हो गया, ठीक है।